एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम लद्दाक के से घुमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे लद्दाक एक बहुत खुबसूरत टूरिस डेस्टिनेशन है यह स्थान अधिकतर भारती परेटकों की सुची में शि विंचर के शोकीन लोगों के लिए तो लद्दाक किसी जन्नत से कम नहीं है यदि आपने लद्दाक घुमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उत्पन होता है कि लद्दाक किस समय घुमने जाना चाहिए तो इसका जवाब यहा है कि अप्रेल से ज लद्दाक में अप्रेल से जून के बीच तापमान लगभग 15 डिग्री से 30 डिग्री सेलसियस के बीच रहता है जबकि जुलाई से सितमबर तक तापमान 3 डिग्री सेलसियस से 17 डिग्री सेलसियस के बीच तथा अक्टूबर से मार्च के दोरान तापमान 0 डिग्री सेलसियस स 15 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है तता जुलाई से मार्च के महिनों में लग्दाक के बहुत सारे रास्ते बर्फ तता बारिश के कारण बंद रहते हैं इसलिए हमारी आपको सला है कि आप लग्दाक गूमने का प्लान केवल अप्रेल से जून के बीच ही बनाईएगा आपने यह तो तई कर लिया कि आपको लग्दाक कब जाना है अब आपके सामने दूसरा सवाल यह उत्पन होता है कि लग्दाक कैसे पहुंचे तो इसका जवाब यह है कि लग्दाक जाने के लिए हवाई जहाज, ट्रेन और बस आदी के कई विकल्प उपलब दें आप अप श्री नगर से लह तथा दूसरा मनाली से लह इन दोनों रास्तों से लह के लिए सरकारी और नीजी बसे चलती है यदि आप श्री नगर से लह पहुंचने के लिए बस पकड़ते हैं तो आप जोजिला दर्रा होते हुए लह पहुंचेंगे और यदि आप मनाली से बस पकड पहुचने में नियूंतम चार दिन लगेंगे। यदि आप श्रीनगर से लेह लद्दाग जाना चाहते हैं तो श्रीनगर से लेह लद्दाग की दूरी 425 किलोमेटर है तता यात्रा में दो दिन का समय लगता है। बजे वापस अपनी यात्रा प्रारम करती है तता शाम को तीन से चार बजे लद्दाग की स्वयूत राजदानी लेह पहुच जाती है। बस का दो दिन का कुल किराया लगबक तेरा सो रुपए है। यदि आप बस द्वारा मानाली से लेह लगदाग जाना चारते हैं तो यात्रा में दो दिन का समय लगता है तता मानाली से लेह की दूरी 475 किलोमेटर है। आपको सबसे पहले अपने घ्रहनगर से मानाली आना होगा मानाली से ही लेह पहुचा जा सकता है। लेह के लिए बस सुभ़ 10 बजे हिमाचल प्रदेश रोड ट्रांसपोर्ट सेंटर मानाली से प्राड़म होती है। बस अटल टनल से गुजरते हुए दोपर में 2-3 बचे क केलोंग पहुचती है। तता रात पर आपको केलोंग में ही रुकना होता है। यहाँ पर रुकने तता खाने का खर्च आपके बस टिकेट में ही सम्मिलित होता है। अर्थात आपको रात रुकने तता खाने का खर्च अलग से नहीं देना होता है। अगले दिन यह बस राजधानी लेह पहुच जाती है बस का कुल किराय लगभग 2900 रुपए है यदि आप एडवेंचर के शोकिन है तो जीप या बाइक से भी मनाली से लेह लद्दाग जा सकते हैं अकेले बाइक से श्रीनगर के रास्ते से लेह लद्दाग जाना बहुत खतरनाक माना जाता है यदि आप बाइक या जीप से ही लेह लद्दाग जाना चाहते हैं तो हमारी आपको सलाह है कि आप मनाली से ही लेह लद्दाग की यातरा कीजिएगा यदि आप ट्रेन द्वारा लद्धाग जाना चाहते हैं तो लद्धाग का निकटतम रेल्वे स्टेशन जम्मू तवी रेल्वे स्टेशन है जो लद्धाग से 700 किलमेटर दूर है इस रेल्वे स्टेशन पर दिल्ली, कॉलकाता, मुंबई और अन्य कई महतपूर्ण स्थानों से ट्रेने आती है जम्मू तवी रेल्वे स्टेशन से आप बस या टेक्सी द्वारा पहले श्रीनगर तदा महां से लद्धाग पहुंश सकते हैं बस द्वारा जम्मू से लद्धाग तक पहुंशने में कम से कम तीन दिन लगेंगे यदि आपके साथ छोटे बच्चे या बुजुर्ग लोग हैं तो भूल कर भी इस तरीके से लद्धाग मत जाईएगा क्योंकि लद्धाग पहुंशने का यह सबसे असुविधा जनक तरीका है अब हम एरोप्लेन से लद्धाग के से पहुंचे इस पर चर्चा करते हैं गोर्तलेपे की लद्धाग की राजदानी लेह में एरपोर्ट इस थी थे जिसका नाम कुशोग बकुला रिमपोच एरपोर्ट है एर इंडिया, इंडिगोर, स्पाइस जेट जेसी एरलाइन्स की नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, हैंदरबाद, आधी कई बड़े शेरों से कई फ्लाइट्स लेह आती है नई दिल्ली से लेह तक हवाई मार्ग से पहुंचने में केवल देर घंटे का समय लगता है लेह के एरपोर्ट अत्वा बस स्टेंड पर पहुंचने के बाद आप टेक्सी से अपने होटल के रिपस्थान करें टेक्सी आपको एरपोर्ट पर या बस स्टेंड पर आसानी से मिल जाएगी आप होटल आनलाइन ही बुक करें क्योंकि लेह पहुंचने के बाद यदि आप होटल की खोजबिन करेंगे तो होटल भी अच्छा नहीं मिलेगा तता होटल वाले मनमाना किराया वसुल करेंगे साथ ही आपका बहुत सारा समय बरबाद हो जाएगा इसलिए होटल आनलाइन ही बुक करें लेह में आप चेंगस्पा रोड परिस्तित होटल में ही रुकें लेह में चेंगस्पा रोड परिस्तित होटल ठहरने का सबसे अच्छा विकल्प है आप केवल एक सी दो हजार रुपे में चेंगसपा रोड पर इस्थित होटल में रूम बुक कर सकते हैं लद्दाक में आपको कहीं भी थ्री स्टार या फाइव स्टार होटल नहीं मिलेंगे परन्तु होटल में सुईधाएं बहुत अच्छी मिलेंगी तथा होटल का स्टाफ आपकी खातिरदारी ऐसे करेगा जैसे आपको ही राजा महरा जाओं यहां का सेवा भाव आपका मन मोहलेगा लेह के चेंगसपा रोड पर होमस्टे या टेंड का विकल भी उपलबद रेता है जो होटल से बहुत कम दाम में लगबग 500 से 1000 रुपे प्रती दिन में मिल जाता है लेह में अपनी होटल में चेक इन करने के बाद आप नहा कर तथा होटल के ही रेस्टोरेंट में लंच कर ले लंच करने के बाद आप अपनी होटल होम इस्टे या टेंट में ही रेस्ट करें इसका करण यह है कि ऑक्सिजन की भारी कमी तथा हाई एल्टिट्यूट के करण आपको लेह पहुंचते ही acute mountain sickness AMS महसूस होगी आपको सरदर्द, कुल्टी, बेचेनी तथा चलने फिरने में भी दिक्कत होगी इसलिए आपको लेह पहुंचते ही घूमने के लिए नहीं निकल जाना है आपको पहले दिन अपनी होटल में ही rest करना है ताकि आपका शरीर लेह के मोसम का अभ्यस्त हो जाए एक बात और याद रखें कि यदि आपके साथ बुजुर्ग लोग हैं तो आप अपनी होटल में चेक इन करते ही रिसेप्शन से पोटेबल ऑक्सिजन सिलेंडर ले लीजिएगा यह ऑक्सिजन सिलेंडर आपको केवल 500 रुपे में मिल जाएगा यदि आपके परिवार में किसी को साथ लेने में दिक्कत हो तो आप इस ऑक्सिजन सिलेंडर का उप्योग कर सकते हैं साथ लेने में दिक्कत केवल कुछ समय ही होगी तता यह ऑक्सिजन सिलेंडर आपकी उस दोरान बहुत मदद करेगा आप अपनी होटल में रात का डिनर करके रेस्ट करें इस प्रकार लद्दाक ट्रिप का आपका पहला दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था दूसरी दिन आप सुबह उठकर फ्रेश होकर तता नहा कर अपनी होटल में आज भी महसुस हो रही हो, तो आप एक दिन और अपनी होटल में ही अपने परिवार के साथ रेस्ट करें, लहे में आपको अथवा, आपके परिवार को acute mountain sickness हो, तथा आप घूमने की जल्दबाजी करेंगे, तो यह शरीर के लिए बहुत गातक सिद्ध हो सकता है, यह याद र आतावरण के अभ्यस्त हो जाएंगे, तथा शारीरिक समस्याएं भी स्वता ही खत्म हो जाएंगे, इसके बाद आप लग्दाग घूमने जाएगा, आप अपनी होटल से ही पूरे दिन के लिए टेक्सी बुक कर लें, अब आप दूसरे दिन breakfast करने के बाद लेह सिटी के ल एक बात और याद रखें कि यदि टेक्सी वाला आप से कहें कि आप तीन या चार दिन का लग्दाग ट्रेवल पेकेज बुक कर लीजिए, तो आप बिलकुल भी ऐसा मत कीजीगा, इसके लिए वो आप से 25 से 35 हजार रुपे मांगेगा, जबकि यदि आप डेली बेसेस पर ट्रेवलिंग पर ही होता है, लेह में आप सबसे पहले शान्ती स्टूप देखने जाईएगा, यह शान्ती स्टूप लेह सिटी सेंटर, जिसे लेह का मुख बाजार कहते हैं, से केवल 5 किलोमेटर की दूरी परिस्ती थे, यह शान्ती स्टूप विश्व का सबसे उचा स्टूप के विउपाइंट से लेह का बहुत खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है, शान्ती स्टूप देखने के बाद आप लेह पेलेस जिसे लहाचेन पलकर के नाम से भी जाना जाता है, उसे देखने जाएएगा, यहा पेलेस, शान्ती स्टूप से केवल 3 किलोमेट गोरतलबे की लेह पेलेस अपने समय की सबसे उची इमारतों में से एक है जिसमें कुल नो मंजिल है यदि आपके पेर सांथ दे तो आप पूरी नो मंजिलों को भ्रहमन कर सकते हैं कोई रोक टोक नहीं है यह महल पूरे लेह शहर का सबसे मनोरम दरश्य प्रस्तूत करता है ग लेह सिटी में कहीं भी अच्छे से रिस्टोरेंट में लंच कर लें इसके बाद आप शेय पेलेस तता शेय मोनेस्ट्री देखने जाईएगा जो की लेह से 19 किलोमेटर दूर है शेय पेलेस को लहाचेन पालजी गौन के नाम से भी चाना जाता है इस महल का उपयोग से केवल 4 किलोमेटर दूर इस्तित हाल ओफ फेम वार मेमोरियल देखने जाईएगा इस हाल ओफ फेम वार मेमोरियल में लद्दाक में सियाचीन ग्लेशियर व कारगिल में पाकिस्तान से हुए युद्दों के साथ अन्नी सेन अभ्यानों में भारती सेना की उपलब्दियो अब आप वापस लह आ जाईएगा इसके बाद आप टेक्सी वाले को पेमेंट करके टेक्सी छोड़ दें तता पेदल पेदल लहे के बाजार में घुमे तता शौपिंग करें इस प्रकार लद्दाक में आपका दूसरा दिन समपत होता है तीसरे दिन सुबह जल्दी अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तता होटल से जितनी जल्दी हो सके चेक आउट करें इसके बाद आप अपनी होटल के बाहर से या होटल के रिसेप्शन से लगदा के सबसे फेमस टूरिस्ट अट्रेक्शन पेंगोग लेक को देखने के लिए टेक्सी बुक करें लेह से पेंगोग लेक की दूरी 223 किलोमेटर है तथा यातरा में लगबग 6 गंटे का समय लगता है पेंगोग लेक ट्रिप के लिए आपको दो दिन के लिए टेक्सी बुक करने पड़ेगी क्योंकि पेंगोग लेक देखकर उसी दिन वापस रात में ले लोटना बहुत मुश्किल होता है तथा एक दिन में आप पेंगोग लेक ठीक ढंक से एक्स्प्लोर भी नहीं कर पाएंगे तथा सकरे तथा खतरनाक रास्तों के करन रात का सफर लद्दाग में बहुत रिस्की माना जाता है टेक्सी का दो दिन का आने जाने का किराया लगबग 7000 रुपे होगा यदि यात्रा खर्च कम करना है तो आप शेर टेक्सी से भी केवल 3000 रुपे में पेंगोग लेक देखकर आ सकते हैं पेंगोग लेक के रास्ते में कई सारे खुबसूरत टूरिस स्पॉर्ट्स भी आएंगे जो आपको आपका टेक्सी वाला दिखाता हुआ ले जाएगा यदि आपको लंच करना हो तो आप पेंगोग लेक के रास्ते में कुछ अच्छे रेस्टोर्नेंट मिलेंगे वहाँ पर लंच कर सकते हैं यदि आप ले से सुबह नो बजे पेंगोग लेक के लिए निकलते हैं तो पेंगोग लेक तक आप दो पर तीन बजे तक पहुँच जाएंगे यदि आप रास्ते में रुकते रुकते चलेंगे तो एक से दो घंटे और बढ़ जाएंगे पेंगोग लेक पहुँचकर आप सबसे पहले अपनी आनलाइन बुक होटल में चेक इन करें आप पेंगोग लेक पर इस्थित होटल एक दिन पहले ही लेह से आनलाइन बुक कर सकते हैं यदि आपने पेंगोग लेक पर होटल आनलाइन बुक नहीं किया है तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आप पेंगोग लेक पहुँचकर भी ततकाल होटल या टेंट बुक कर सकते हैं। ततकाल होटल या टेंट बुक करने पर वह थोड़े महंगे पड़ते हैं। यहाँ टेंट का रेट 1000 रुपे तता होटल का रेट 2000 रुपे प्रती दिन के लगबग होता है एक बात और याद रखें कि यहाँ पर आपको temporary construction वाले बहुत साधारन होटल ही मिलेंगे क्योंकि यहाँ permanent construction की मनाई है होटल या टेंट बुक करते समय सबसे महत्मुन बात यह ध्यान रखें कि होटल या टेंट पेंगोग लेक के किनारे ही हो चाहे 200 या 400 रुपे जादा ही क्योंना देने पड़े होटल आप पेंगोग लेक के किनारे ही बुक कीजीगा इसका करण यह है कि पेंगोग लेक के किनारे के होटल या टेंड से पेंगोग लेक का जादूई नजारा दिखता है होटल में चेक इन करने के बाद आप चाय नाश्ता करके पेंगोग लेक देखने ततकाल निकल जाएं गोर्तलबे की पेंगोग लेक की लंबाई 135 किलोमेटर है जो भारत और चीन दोनों देशों में फेली हुई है इस जील के लगभग 45 किलोमेटर हिस्से पर भारत का कबजा है जबकि 6 90 किलोमेटर हिस्से पर चीन का कबजा है पेंगोग लेक अपने रंगों को बदलने के लिए पूरे विश्व में मशूर है इस जील का रंग सूरी के प्रकाश के बदलते कोन के कारण कभी निला, कभी लाल और कभी-कभी हरावी दिखलाई पड़ता है इस जील के पास बहुत सारे फिल्मों की शूटिंग हुई है लेकिन आमिर खान की थ्री इडियट मूवी ने इस लेक को वर्ल्ड फेमस कर दिया है इस जील तथा इसके आसपास का वातावरन आपको मंत्र मुग्द कर देगा आप इस लेक पर वह जगह भी देखिएगा जो थ्री इडियट मूवी में दिखाई गई है आप यहाँ पर सेल्फी पाइंट्स पर अविस्मरनी सेल्फी भी लीजिएगा स्वर्ग अर्था जन्नत क्या होती है उसके साक्षाद दर्शन आपको यहाँ हो जाएंगे आप अपनी पूरी शाम इस लेक के किनारे ही बिताईएगा एक बात और याद रखिएगा कि इस लेक में बोटिंग नहीं की जा सकती है तथा वाटर स्पोर्ट्स की भी सकत मनाईए क्योंकि यह लेक भारत तथा चीन के बीच इस्तित लाइन ओफ कंट्रोल पर इस्तित थे लेक पर शाम बिताने के बाद आप अपनी होटल में आ जाएं तथा डिनर करके होटल के बाहर जलती हुई लकडियों के बीच केमप फायर के साथ इस्तानी नरत्य संगित का आनद लीजिएगा इसके बाद आप अपने टेंट या रूम में रेस्ट करें इस प्रकार लद्दाख में आपका अविस मरनी तीसरा दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था चोथे दिन आप सुबर जल्दी उटकर फ्रेश होकर पेंगोग लेक पर सन्राइज को इंजॉई कीजीगा इसमें कोई दो मत नहीं है कि ऐसा सुन्दर सूर्योदे आपने अपने पूरी जीवन में नहीं देखा होगा इसके बाद आप अपनी होटल के बाहर जो टेबल चेर लगी होती है महाँ पर बेटकर ब्रेकफास्ट तथा चाय काफी का लुथ लीजिएगा इसके बाद आप एक बार और लेक के किनारे घुमाईएगा क्योंकि क्या पता इस प्रकार की सुबह जीवन में फिर देखने को मिले या ना मिले इसके उपरांत आप अपनी होटल में आकर नहा कर तयार हो जाए तथा होटल से चेक आउट करें इसके बाद आप अपनी होटल से वापस लेक के लिए प्रस्थान करें यह बात लिख लीजिएगा कि आपकी टेक्सी आपको लेकर तो ले जा रही होगी परन्तु आपका मन पेंगोग लेक को ही याद कर रहा होगा आपका मन करेगा कि वक्त यहीं रुख जाए और आप पेंगोग लेक पर ही अपना पूरा जीवन बिता दे परन्तु हम यह जानते हैं कि यह हो नहीं सकता इसलिए अपने मन को समझा कर लेह की और प्रस्थान करें रास्ते में कई सारे सुन्दर स्थानों को देखते हुए किसी स्थानी रेस्टोरेंट में लंच भी कर लें इसके बाद आप लेह पहुंचकर अपनी होटल में चेक-इन करें आप चाहें तो उसी होटल में रुख सकते हैं जिसमें आप लेह में शुरुआत में दो दिन रुखे थे अथो आप किसी नई होटल या टेंट में भी रुख सकते हैं इसके बाद आप चाय नाश्ता करके अपनी होटल से पेदल पेदल लहे के बाजार में शॉपिंग करने या घूमने निकल जाईए इसके बाद अपनी होटल में आका डिनर करें तथा रेस्ट करें अगले दिन अर्थत पांचवे दिन आप अपनी होटल में सुभा का ब्रेकफास्ट करें तता शाम वेली घूमने के लिए तेयार हो जाएं इसके बाद आप अपनी होटल के रिसेप्शन या पास की टेक्सी स्टेंट से शाम वेली घूमने के लिए टेक्सी बुक करें शाम वेले में अलची, लिकीर, बसगो, जांसकर और सिंदू नदी संगम, निम्मू, मेगनेटिक हिल, गुरुद्वारा पाथेर साहिब आदिका ब्रह्मन शामिले यहाँ पूरी राउंड ट्रिप लगबग 140 किलोमेटर की होगी, तता इस ट्रिप में 9-10 गंटे लगेंगे, टेक्सी का किराया लगबग 3,000 रुपे लगेगा इस ट्रिप में आप सबसे पहले गुरुद्वारा पत्थर साहिब देखने जाएगा, इसा कहा जाता है कि इस गुरुद्वारे में एक ऐसा पत्थर है, जिसे श्री गुरु नानक देव ने स्पर्श किया था, इस गुरुद्वारे का निर्मान भारती सेना ने किया है, य इस गुरुद्वारे में दर्शन करने तथा अर्दास करने के बाद आप मेगनेटिक हिल देखने जाएगा यह मेगनेटिक हिल पत्थर साहिब गुरुद्वारे से केवल 8 किलोमेटर तता लेह से इसकी दूरी लगबग 30 किलोमेटर है मेगनेटिक हिल समूद्र स्तर से लगबग 14,000 फिट की उचाई परिस्तिते उलेकनी है कि मेगनेटिक हिल को ग्रेविटी हिल भी कहा जाता है जहां पर वहां गुरुत्वाकरशन बल अर्थाद ग्रेविटेशनल फोर्स की वज़े से अपने आप न्यूट्रिल गेर में भी पहाड़ी की तरफ उपर बढ़ते जाते हैं मेगनेटिक हिल में आप्टिकल भ्रम के करण हमें ऐसा लगता है कि हमारी गाड़ी न्यूट्रिल गेर में पहाड़ी पर चड़ रही है लद्धाग जाने वाला हर परेटक इस मेगनेटिक हिल के जादूई फिनोमिना को देखने जरूर जाता है आपकी गाड़ी का डाइवर भी इस जादूई घटना को आपकी आँकों के सामने करके दिखाएगा मेगनेटिक हिल देखने के बाद आप थोड़ा आगे जांसकर नदी तता सिंदू नदी के संगम को देखिएगा जहाँ पर आप रुक कर सुन्दर सेलफी भी ले सकते है इसके बाद आप बाजगो पेलेस तता बाजगो मोनेस्ट्री देखने जाएगा बाजगो पेलेस मिट्टी का बना होने से वर्तमान में कही जगे से तूट फूट गया है परंतु फिर भी इस महल की सुन्दरता का कोई जवाब नहीं है बाजगो पेलेस तता बाजगो मोनेस्ट्री ले से 40 किलोमेटर तता जांसगर नदी तता सिंदू नदी के संगम से केवल 4 से 5 किलोमेटर दूर है बास्गो पेलेस तथा बास्गो मोनेस्ट्री देखने के बाद आप लिकीर मोनेस्ट्री देखने जाएगा लिकीर मोनेस्ट्री बहुत ही सुन्दर तथा भव्वे मोनेस्ट्री है लिकीर मोनेस्ट्री लेह से 52 किलोमेटर दूर इस्तित है लिकीर मोनस्ट्री देखने तब लँच करने के बाद आप आलची गाव में इस्थित, आलची मोनस्ट्री तथा टेम्पल कॉंपलेक्श जिसे सहिंग्द रूप से आलची गोंपा कहते है देखने जाएगा आलची गोंपा ले से 7 किलमेटर दूरे तथा बासगो पेलेस तथा बासगो मोनेस्टरी से लगबग 18 किलमेटर दूरे आलची गोंपा बहुत विस्तत शेत्र में फेला हुआ है एक बात और याद रखें कि आलची मोनेस्टरी द्वारा समधसक केमप भी संचाली थे जहां आप चाहें तो रात पर stay भी कर सकते हैं कई सारे टूरिस्ट समझसक केम्प में रात रुखते हैं तता अगले दिन लहे के लिए प्रस्थान करते हैं समझसक केम्प का भोजन भी बहुत स्वाधिस्ट तता हेल्दी होता है यहां पर आपको स्थानी भोजन भी चकने को मिलेगा आलची गुमपा देखने के बाद आप लहे के लिए प्रस्थान करें आप यदि बीच में कहीं नहीं रुकते हैं तो दो से धाई गंटे में वापस लहे पहुंच जाएंगे इसके बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तता रेस्ट करें अगले दिन अर्था छटे दिन आप सुबह जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लें तता होटल के रिसेप्शन से या पास के टेक्सी स्टेंड से दिन भर के लिए लगबग तीन हजार रुपे में टेक्सी बुक करके दुनिया के सबसे उचे मोटरेबल रोड खारदुला पास से होते हुए नुब्रा वेली देखने चाहिएगा दुनिया के सबसे उचे मोटरेबल रोड खारदुला पास में आपको बर्फ भी देखने को मिलेगी खारदुला पास में कई किलोमेटर तक आपको रोड के चारो और सफेद बर्फ ही बर्फ दिखाई देगी आप यहां कुछ देर रुक कर प्रकरति की सुन्दरता का आनन्द भी ले सकते हैं खारदुला पास से होते हुए आप नुब्रा वेली में सबसे पहले हुंडर सेंड डूइन्स देखने जाएगा हुंडर सेंड डूइन्स खारदुला पास से 86 किलोमेटर दूर है हुंडर सेंड डूइन्स डिस्कित गाउं से लगबग 10 किलोमेटर दूर है हुंडर सेंडूइंस में सफेद रेत के पहाड जो उचाई पर बर्व से ढगे होते तता नीचे नूबरा तता शोक नदी का संगम है वह आपको देखने को मिलेगा इस स्थान को ठंडा रेग स्थान भी कहा जाता है आप यहाँ पर दो कूबर वाले उटों की सवारी का आनंद ले सकते यह उट आपको रेत के सफेद मेदानों तता कुछ दूर तक पहाडों पर भी घुमा के लाएंगे यहाँ पर आपको एक सुन्दर तता अदभुत नजारा देखने को मिलेगा देखते ही देखते सफेद रेत पहाडों से फिसल कर मेदान में आ जाएगी तता थोड़ी देर में हवा के साथ वापस पहाडों पर चली जाएगी यह क्रम दिन भर सतत चलता रहता है यहाँ पर आप अपनी आँखों को रेत की आँधी से बचाने के लिए चश्मे का प्रयोग अवश्च करे क्योंकि यहाँ दिन भर थोड़ी थोड़ी देर में रेत की आँधिया चलती रहती है हुंडर सेंड दूर्इंज में आप 500 रुपे में एक घंटे उट पर बेटकर हुंडर सेंड दूर्इंज शेतर का भ्रहमन कर सकते हैं यहाँ रेत प्रती वेक्ति का होता है हुंडर सेंड डूइंस देखने के बाद आपको 10 किलोमेटर दूर डिस्किट गाउं वापस आना होता है डिस्किट गाउं के चोराए पर ही आपको एक साफ सुतरा रेस्टोरेंट मिलेगा जहां आप केवल 100 रुपे प्रतिविक्ति के रेट से भरपेट लंच कर सकते हैं लंच में आपको स्थानी सब्योक्साद पनीर की टेस्टी सब्जी भी मिलेगी हमारी आपको सला है कि आप लंच यहीं कीजिएगा क्योंकि रास्ते में आपको कहीं भी इतना अच्छा तता इतना रिजनेबल रेट वाला रेस्टोरेंट नहीं मिलेगा लंच करने के बाद आप डिस्किट गाउं में ही एक बहुत फेमस मोनेस्ट्री है उसे देखनी जाएगा इस डिस्किट नामक मोनेस्ट्री में सेकड़ों बहुत भिक्षु निवास करते हैं जो विश्व के अलग-अलग देशों से आई हुए होते हैं डिस्किट मोनेस्ट्री में गोतम बुद्ध की 106 फिट उची प्रतिमा है यदि आप चाहें तो डिस्किट मोनेस्ट्री के रेस्ट हाउस तता केम्प में नॉमिनल चार्ज देकर राद भर रुग भी सकते हैं यह स्थान लद्धाक में पेंगोग जील के बाद दूसरा सबसे खुबसूरत स्थान है इस जगह से आपका वापस जाने का मन ही नहीं करेगा चुकि आपने टेक्सी एक दिन के लिए ही बुक किये इसलिए आपको वापस लेह लोटना ही होगा डिस्कित मोनिस्टी देखने के बाद आप वापस लेह के लिए प्रस्थान करें लेह पहुशने के बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तता रेस्ट करें अगले दिन अर्था सातवे दिन आप सुभ अपनी होटल में बेकफास्ट करें तता होटल से चेक आउट करके अपने ग्रह नगर के लिए जो संबंदित फ्लाइट उपलबद हो उससे प्रस्थान करें हलाकि लेंस से मानाली तता मानाली से दिल्ली के लिए बस सेवा भी उपलबदे परन्तु वह आपको फ्लाइट से भी जादा महेंगी पड़ेगी तता घर तक पहुँचने में आपको तीन दिन लग जाएंगे इसलिए आप फ्लाइट से ही वापस दिल्ली तक या अपने चहर तक जाएगा एसा नहीं है कि लगदाक में गुमने के लिए और जगह नहीं है यदि आपके पास एक दिन और एक्स्ट्रा हो तो आप कारगिल भी देखने जा सकते हैं कारगिल लेह से 216 किलमेटर दूर है तथा यदि सुभ जल्दी निकला जाए तो एक दिन में कारगिल का भ्रहमन करके वापस लेह लोटा जा सकता है अब हम लेह लगदाक ट्रिप से जुड़ी प्रमुग बातों पर चर्चा करते हैं गोर तलबी के लगदाक में कई सारे प्रतिबंदीत शेत्र होते हैं जिन में प्रवेश करने के लिए इनर लाइन परमिट जिसे आई एलपी कहते हैं लगता है जो की लेक के डिप्टी कमिशनर आफिस से ही बनता है यह परमिट भारती सेना पेंगोग लेक नुब्रावेली खारदुला पास आदी के रास्ते में चेक पॉइंट पर देखती है आट सो बीस रुपे में छे दिन के लिए इनर लाइन परमिट बन जाता है यह परमिट आपके आधार कार्ड पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस की फोटो कापी के आधार पर बनता है आप बिल्कुल चिंता न करें यह परमिट आप जब लदाक में अपनी होटल मे जाकर यह परमिट केवल अपनी आईडी कार्ड दे कर तता एक फॉर्म भरकर प्राप्त कर सकते हैं आप स्वयम लहे के डिप्टी कमिशनर आफिस जाएंगे तो यह परमिट केवल 620 रुपे में ही 6 दिन के लिए बन जाएगा परंतु बहतर यह है कि आप होटल के रिसेप् भी ततकाल बनवा देंगे इसलिए आप इस परमिट की ज़्यादा चिंता ना करें यह परमिट आनलाइन भी बन जाता है इस ट्रिप से जुड़ी कुछ बातें और याद रखें ले लद्दाक में तापमान बहुत कम होता है इसलिए अपने साथ अच्छे गर्म कपड़े अवश रखिएगा ले लद्दाक ट्रिप में अपने साथ अच्छी गृप वाले जूते ही रखें इस ट्रिप में लद्दाक में प्लास्टिक प्रती बंदी थे तो आप पर्यावरन फ्रेंडली सामगरी का ही उपयोग करें अपने साथ पीने के पानी के लिए स्टील की बोटल ही लेकर जाएं लद्दाक में टेक्सी वालों से जम कर बारगेन करें क्योंकि कई टेक्सी वाले टेक्सी का किराया 4-5 गुना तक जादा बताते हैं आप टेक्सी बुक करने से पहले यह देख लें कि वह कितने किलोमेटर लेके जाएगा तथा वह प्रति किलोमेटर कितना चार्ज कर रहा है यह बात आप गांट बांद लेकि टेक्सी वालों तता ट्रेवल एजेंट के पेकेज बिलकुल नहीं लेंगे क्योंकि यदि आप पेकेज ले लेंगे तो आपके बुरी तरट थगाने की संभावना है ट्रेवल पेकेज लेने पर टेक्सी वाले ठीक धंग से गुमाते नहीं है तता केवल खाना पूर्ति करते हैं चाहे होटल वाले टेक्सी वाले या ट्रेवल एजेंट कितना ही बोले आप डेली बेसिस पर ही टेक्सी हायर कीजिएगा केवल पेंगॉंग लेक के लिए ही दो दिन की टेक्सी किराय पर लीजेगा बाकी प्रति दिन टेक्सी डेली बेसस पर ही लीजेगा अनिता लेहे के टेक्सी वाले तथा ट्रेवल एजन्ट आपके पॉकेट में बड़ासा होल कर देंगे अब हम साथ दिन की इस लेह लगदाख ट्रिप के अधिक्तम कुल खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया लगबग 20,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का टिक्सी का कुल किराया लगबग 18,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का होटल का किराया 10,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का भोजन का खर्च 8,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का साइट सिंग तता एक्टिविटी का खर्च 3,000 रुपे चार लोगों का लद्दाख में साथ दिन का अधिकतम कुल खर्च 59,000 रुपीज इसे हम चार से डिवाइट करते हैं तो प्रतिविक्ति कुल खर्च 14,750 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 14,750 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी तता फ्राइट को शामिल करते हुए लद्दाख गूम सकते हैं यदि आप टेक्सी की जगए शेर टेक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यादरा खर्च बहुत कम हो जाएगा तो अब इंतिजार मत कीजे जल्दी ही लद्दाख गूमने का प्लान बनाईएगा यदि आपको हमारी जानकरी सही तता उपयोगी लगी हो तो प्लीज हमारी चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास अर्थात ट्रेवल एंड एक्स्प्लोर को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू